विप्रधेनु सुर संत हित लीन मनुज अवतार। निज इच्छा निर्मित तनु माया गुण गोपाल। विश्व में कितने राष्ट्र क्रिश्चियन हैं, कितने राष्ट्र इस्लामिक कंट्रीज है, हिंदू राष्ट्र कहां था, उसको मिटा दिया। यहां तो एक नए कानून को लाकर देश में एक सुव्यवस्था लाने का प्रयास हो रहा है, तो उसमें भी राजनीति करके उसका ऐसा विरोध और बसें जलाई जा रही है। यूनिवर्सिटी में विद्यार्थी ऐसा काम करते हैं, ये विद्यार्थियों का काम है, बसें जलाना, स्टोन पेल्टिंग करना, ये तो गुंडों का काम है, ये विद्यार्थियों का काम है। हां, विरोध करने का अधिकार है गणतंत्र में, प्रजातंत्र में, लेकिन वो विरोध की एक, एक उसका एक ढंग होता है। बिल्कुल विरोध करो, असहमति जताने का पूरा अधिकार है हमारे गणतंत्र में। We are a democratic state. लेकिन बसें जलाना, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाना, इतना गुस्सा आ गया तू बस जलाने लगा, जलानी थी तेरी अपनी बाइक क्यों नहीं जलाई? इतना गुस्सा आ गया था अपने घर में आग क्यों नहीं लगाई? तू राष्ट्रीय संपत्ति को ही जला रहा है। यह कोई विरोध का तरीका है? और तुम्हें चिंता क्यों हो रही है जब कहा जा रहा है कि इस देश के नागरिक को कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं, लेकिन जो घुसपैठिए हैं उन्हें तो बाहर करना होगा। तो एक भारतीय के रूप में यह तो स्वीकार्य होना चाहिए। तेरे घर में कोई घुस जाए तो तू रहने देता? तो भारत हमारा घर है, अतिथि के रूप में हम जिनका स्वागत करें करें, लेकिन कोई चोर, चोरों के लिए, उचक्कों के लिए, लफंगों के लिए दरवाजा खोलेंगे क्या?
अरे वीजा के लिए एप्लीकेशन करना पड़ता है तो उसमें भी लिखना पड़ता है कि आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है क्या, पहले आपके ऊपर कभी कोई केस हुआ है क्या, लिखना पड़ता है, सब बताना पड़ता है। और यहां कोई भी घुस जाता है। बिल्कुल ठीक कहा हमारे गृह मंत्री जी ने कि घुसपैठियों को तो निकलना होगा। यार બોડી બામણીનું ખેતર છે। इतना कमजोर और लापरवाह बेदरकार तो ये राष्ट्र नहीं हो सकता। इतना कमजोर और इतना बेदरकार, और यदि दरकार नहीं अभी हुई और कुछ नहीं किया तो 25, 30, 40 साल के बाद दृश्य बड़ा भयंकर होगा। इसलिए घर में जो कचरा बढ़ गया है उसको साफ करो। मैं तो व्यासपीठ पर बैठा हूं, हमारे यहां तो वैसे देखा जाए भावनात्मक दृष्टि से तो हमारे वसुधैव कुटुंबकम की बात है, बट that does not mean कि तुम कचरा आने दो अपने घर में। हां, हम विश्व मानवता से प्यार करेंगे। हमारे साथ दुश्मनी रखने वाले देश में भी कोई कुदरती आपदा आती है तो हम उसकी सहायता में खड़े रहते हैं और रहेंगे। लेकिन कोई हमारे घर में आकर के उपद्रव करे ये तो बिल्कुल स्वीकार्य नहीं है। एक तो बिना इजाजत के घुस जाए और फिर चोरी वोरी ये उपद्रव करता रहे। इसलिए देश को, देश के नागरिकों को क्या चिंता है, उनके पास सारे डॉक्यूमेंट्स है, उनको कोई चिंता करने की आवश्यकता ही नहीं। देश के गृह मंत्री ने स्पष्ट किया कि जो कानून लाए जा रहे हैं उसको ठीक से समझो। ये वाला नाम इसमें क्यों नहीं है, बाकी सारे धर्मों के नाम लिखे, इसमें ये क्यों नहीं? क्योंकि उनके घर है अपने, वो इस्लामिक कंट्री है। हमारे पड़ोसी के पेट में दर्द शुरू हो गया, वहां की संसद में चालू हो गई बात, हिंदुस्तान ऐसा कर रहा है, हिंदुस्तान वैसा कर रहा है, इस प्रकार का ये ठीक नहीं है। अरे भैया तू कम से कम ये कह देता, इतनी ज्यादा तुझे चिंता है तो इतना कह देता कि हिंदुस्तान से आने वाले मुस्लिमों को हम स्वीकार करेंगे, ये कह देता।
और हिंदुस्तान का मुसलमान तेरे यहां जाएगा भी नहीं, क्योंकि उसके लिए ये वतन है और ये वतन जितना हिंदू प्यार करते हैं उतना ही मुसलमान भी प्यार करते हैं इस वतन से। और यहां के मुसलमानों को पता है कि पड़ोसी देश के मुसलमानों से इस देश में हम ज्यादा सुखी हैं। तेरे यहां यहां का मुसलमान आएगा भी नहीं। तू अपना घर संभाल भैया। क्रिकेट खेलते खेलते राजनीति करने लगा। अब हमको कोई बिठा दे कि अरे महाराज जी आप तो इतनी बड़ी बड़ी बात करते हैं, अच्छी अच्छी बातें करते हैं, कितनी ज्ञान की बात करते हैं, आप व्यासपीठ से राष्ट्र के हित की बात करते हैं, आपको ही प्रधानमंत्री बनना चाहिए, हम सब मिलकर के आपको प्रधानमंत्री बना देते हैं। गड़बड़ हो जाएगी। मुझे कथा करना आता है, देश चलाना नहीं आएगा। मेरा काम कथा करना, देश चलाना अलग बात है, क्रिकेट खेलना अलग चीज है और राष्ट्र चलाना अलग चीज है, राजनीति अलग चीज है। लेकिन चाहे कथाकार हो, चाहे क्रिकेटर हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे कलाकार हो, सभी का संबंध राष्ट्र से तो है ही है। और इसलिए राष्ट्र के हित में जो बातें हैं हमें चर्चा करनी है, हमें सोचना है, और जो हित में है ऐसे कानून का समर्थन भी करना है, स्वीकार भी करना है। हम एक सभ्य समाज है, भीड़ नहीं। हम भीड़ का हिस्सा न बने, हम एक सभ्य समाज का हिस्सा बने। भीड़ के पास मस्तक होते हैं, दिमाग नहीं। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी कहना पड़ा, पहले ये हिंसा और उपद्रव बंद करो, बाद में आओ हमारे पास। ये बसें जलाई जा रही है, ये अशांति करी जा रही है, ये क्या पागलपन है। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने अपनी नाराजगी दिखाई।
तो गणतंत्र में विरोध का बिल्कुल स्थान है। सबल, जागृत, बलवान प्रतिपक्ष के बगैर गणतंत्र मजबूत नहीं हो सकता। लेकिन राजनीति चाहे प्रतिपक्ष करे चाहे शासक पक्ष, लेकिन देश को आगे रखकर राजनीति करे, यह जरूरी है। इसलिए बहुत सही कहा, नेशन फर्स्ट, पार्टी सेकंड, मैं लास्ट, सबसे पहले मेरा देश। ऐसी राजनीति नहीं होनी चाहिए कि देश को नुकसान पहुंचे। व्यासपीठ किसी भेदभाव के बगैर बिल्कुल स्वस्थ और संतुलित चिंतन देती है। कभी आक्रोश भी व्यासपीठ से प्रकट होता है तो वो मन्यु है। मन्यु कहते हैं पुण्य प्रकोप को। ऐसा क्रोध जो कल्याणकारी हो उसको मन्यु कहेंगे।